नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चेर परिशेत दोस्तु पस्तित हूं आप सभी की सेवा में एक बहद ही महतोपून जानकारी को ले करके जिहां आज हम सभी एक ऐसे पोधे के बारे में जानेंगे जिसका हरे कंग दवा के रूप में प्रियोक किया जाता है जिहां ये बाह हर जगह देखने को मिल जाता है लेकिन इसके उपयोग की जानकारी कम लोगों को है तो यहां हम आपको इसके प्रयोग की जानकारी बता रहे हैं आप अर्क के पौधे शुश्क, उसर और उंची भूमी में प्रायव सभी जगह देखने को मिल जाते हैं इस वनस्पति के विश्य में साधारन समाज में यह भ्रांती फैली हुई है कि आग का पोधा विशैला होता है तथा यह मनुश्य के लिए घातक है इसमें किंचित सत्य जरूर है क्योंकि आयरवेद संहिताओं में भी इसकी गर्णा उप विश्यों में की गई है यदि इसका सिवन अधिक मात्रा में कर लिया जाए तो उल्टी दस्त होकर मनुश्य यह मराज के घर तक जा सकता है इसके विपरित यदि आग का सिवन उचित मात्रा में योग्य तरीके से चतुरवैदी की निगरानी में किया जाए तो अनेक रोगों में इससे बड़ा योगी है एवं यह सुर्य के समान तिक्ष तेजस्वी और पारे के समान उत्तम तथा दिव्य रसायन धर्मा है आए सबसे पहले इसकी पहचान जानते हैं यह पोधा अकोवा एक और शधिय पादप है इसको मदार मंदार आक अर्क भी कहते हैं इसका वरिक्ष छोटा और छ पीले रंग के हो जाते हैं इसका फूल सफेद छोटा छता दार होता है फूल पर रंगिन चितियां होती है फ़ल आम के समान होता है जिन में रुई होती है आग की शाखाओं में दूध निकलता है यह दूध विष का काम कर देता है आक गर्मी के दिनों में रेतिली भूमी पर होता है चौमासे में पानी बरसने पर सुख जाता है अब आए जानते हैं इसके नो प्रकार के अध्भुत लाभों के बारे में आग के पोधे की पत्ती को उल्टा उल्टा का मतलब है पत्ते का खुरदुरा भाग इसको उल्टा करके पैर के तल्वे से सटा कर मोजा पहन सुबह और पूरा दिन रहने दें रात में सोते समय निकाल दें एक सबता में आपका शुगर लेवल समान्य हो जाएगा साथ ही बाहर निकला हुआ पेट भी कम हो जाएगा आग का हर अंग दवा है हर भाग उपयोगी है यह सुर्य के समान तिक्षन तेजस्वी और पारे के समान उत्तम तथा दिव्य रसायन धर्मा है कहीं कहीं इसे वाना स्पतिक पारत भी कहा गया है आग के कुमल पत्ते मीठे तेल में जलाकर अंड़कोश की सूजन पर बादने से सूजन तूर हो जाती है तथा कड़वे तेल में पत्तों को जलाकर गर्मी के घाव पर लगाने से घाव अच्छा हो जाता है इसके कुमल पत्तों के धूए से बवासीर शांत होती है आग के पत्तों को गर्म करके बादने से चोट अच्छी हो जाती है सूजन दूर हो जाती है आग की जड़के चूण में काली मिर्च पीस कर मिला लें और छोटी छोटी गोलियां बना कर खाने से खांसी दूर हो जाती है आग की जड़के राख में करुआ तेल मिलाकर लगाने से खुजली अच्छी हो जाती है आग की सूखी डंडी लेकर उसे एक तरफ से जला लें और दूसरी और से नाक द्वारा उसका धूआ जोर से खींचे सिर का दर्द तुरंत अच्छा हो जाता है आग का पत्ता और डंठल पानी में डाल कर रखें उसी पानी से आब दस्त लें तो बवासीर अच्छी हो जाती है आग की जड़का चून गर्म पानी के साथ सेवन करने से उपदंश यानि की गर्मी रोग अच्छा हो जाता है उपदंश के घाव पर भी आग का चोन छिरकना चाहिए आखीं के काड़े से घाव को धोना चाहिए आख की जड़ को पानी में घिसकर लगाने से ना खुम के रोग अच्छे हो जाते हैं आख की जड़ छाया में सुखा कर पीस लें और उसमें गुड मिला कर खाने से शित ज्वर शांत हो जाता है आख की पकालें जब आधा पानी रह जाए तब जड़ निकालने और पानी में दो सेर गेहु छोड़ें जब जल नहीं रहे तब सुखा कर उन गेहुं का आटा पीश कर पाव भर आटा की बाटी या रोटी बना कर उसमें गूर और घी मिला कर प्रती दिन खाने से गठिया बाद दू हो जाती है बावा सीर के मसो पर लगाने से मस से चले जाते हैं बर्रे काटे में लगाने से दर्द नहीं होता चोट पर लगाने से चोट शांत हो जाती है जहांके बाल उड़ गए हों वहां पर आख का दूध लगाने से बाल उगाते हैं लेकिन ध्यान रहे इसका दूध आ यानि कि अगर आपने सही धंग से नहीं इस्तेमाल किया तो आपको नुक्सान भी हो सकता है इसलिए बहुत साउधानी के साथ इसका प्रयोग करें तो आपके लिए बहुत लाफकारी और शद्य सावित होगी है तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगले अपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहदी महत्तो पूर्ण जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों